हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Vidhikari में। दोस्तों, इस वीडियो में हम मध्य प्रदेश स्थान नियंत्रण अधिनियम के प्रश्नों को देखेंगे और यह इस सीरीज का सेकंड पार्ट होगा, क्योंकि इसके फर्स्ट पार्ट में हमने 100 प्रश्नों को सॉल्व किया था और इसमें हमारी कोशिश ये है कि सभी जो धाराएं हैं इस अधिनियम की, उसको हम बारी-बारी से और क्रम से पूरी तरह से इसमें शामिल करते हुए उसके MCQs को सॉल्व करें, ताकि यह PCSJ की परीक्षा जो मध्य प्रदेश pcsj है उसकी परीक्षा के लिए बहुत हेल्पफुल साबित हो सके। और इसके अंतर्गत हम एक पार्ट में 100 प्रश्नों को जो हल किए थे, उसके बाद यह दूसरा खंड है। यहाँ पर जो प्रश्न होंगे, अब हम कुछ प्रश्नों को लगभग 30 प्रश्न ऐसे होंगे जो कि बचे हुए हैं और यह बेयर एक्ट के अंतर्गत और धारा 31 तक के हमने अभी तक 30 तक को पढ़ा था, 31 से आगे हमें इसमें देखेंगे। इसके बाद जो है अब प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन होंगे जो अभी तक PCSJ परीक्षा में पूछे गए हैं मध्य प्रदेश में, उन सभी प्रश्नों को हम सॉल्व करेंगे। तो इस प्रकार से यह दो खंड में जो वीडियो होगा और इसमें अगर आपने दोनों खंड को देख लिया तो निश्चित रूप से इससे बाहर आपको कहीं भी कोई प्रश्न जो है नहीं जाएगा, ये हमारा दावा है। एक आध दो प्रश्न चले जाए वो अलग बात है, लेकिन मैक्सिमम जो प्रश्न है वो हमारे इसी वीडियो से आपको मिल जाएंगे, एक्स्ट्रा आपको पढ़ने की कोई आवश्यकता नहीं होगी। तो अगर आपने इसका पहला पार्ट नहीं देखा है उसको जरूर देखें। इसके अलावा दोस्तों भू राजस्व संहिता का जो कंप्लीट वीडियो है वह चार पार्ट में और उसके अलावा एक मास्टर वीडियो है लगभग तीन घंटे का, उसको हम ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं, आप उसको भी देखिए और जो है लैंड रेवेन्यू कोड को कंप्लीट आप उसको तैयारी उसको कर सकते हैं। आइए अब शुरू करते हैं इस वीडियो को और देखते हैं कि यहाँ पर जो प्रश्न है वह किस प्रकार के हैं। तो इसमें प्रश्न है असत्य कथन चुनिए। तो कौन सा इसमें कथन है जो कि असत्य है या गलत है? पहला है भाड़ा नियंत्रक प्राधिकारी के प्रत्येक आदेश की अपील जिला न्यायाधीश या अपर जिला न्यायाधीश को होगी तथा अपील न्यायालय का जो विनिश्चय होगा वह अंतिम होगा। यह कथन बिल्कुल सही है। धारा 31 के अंतर्गत यह प्रावधान दिया गया है। धारा 31 का जो पहला खंड है वह यही प्रावधान करता है। दूसरा विकल्प है कि अपील भाड़ा नियंत्रक प्राधिकारी के आदेश से 30 दिन के भीतर की जाएगी, तो यह कथन भी सही है। दोस्तों इसके पहले के किसी प्रश्न में हमने गलती से यह बता दिया था कि अपील जो है वह कलेक्टर के यहाँ होगी, जो कि भाड़ा नियंत्रक प्राधिकारी के आदेश की अपील कलेक्टर के यहाँ होगी। वहां पर हमसे गलती हो गई थी, आप उसको सुधार लीजिएगा, क्योंकि धारा 31 के तहत कोई भी जो भाड़ा नियंत्रक प्राधिकारी का कोई आदेश है उसकी अपील हमेशा जिला न्यायाधीश या अपर जिला न्यायाधीश को होगी, जैसा कि धारा 31 के अंतर्गत प्रावधानित है। तो यहाँ पर इस प्रश्न में यह दोनों विकल्प सही हैं। इसके आगे हम तीसरा विकल्प देखते हैं कि 30 दिन की कालावधि की संगणना करने में आदेश की प्रतिलिपि अभिप्राप्त करने के लिए अपेक्षित कालावधि अपवर्जित नहीं की जाएगी। तो यह जो कथन है वही सही नहीं है। आगे है कि न्यायाधीश पर्याप्त कारणों से 30 दिन की कालावधि के अवसान के पश्चात भी अपील कर सकेंगे, ग्रहण कर सकेंगे। तो यह भी सही है, क्योंकि अपील जो है उसकी परिसीमा तीस दिन है, अर्थात जिस दिन भाड़ा नियंत्रक प्राधिकारी ने आदेश दिया उसके तीस दिन के भीतर जो है अपील की जाएगी। अब लेकिन जो न्यायालय है, जिला न्यायाधीश या अपर जिला न्यायाधीश का जो न्यायालय है, वह अगर चाहें तो इस तीस दिन के बाद भी अगर कोई पर्याप्त कारण दिखता है उन्हें तो इस तीस दिन के बाद भी वह अपील को स्वीकार कर सकते हैं। और जो तीसरा विकल्प जो गलत है इसमें, उसके संदर्भ में जो प्रावधान है, यह धारा इकतीस खंड दो के परंतु के अंतर्गत दिया गया है। तो इसमें यह बताया गया है कि तीस दिन की कालावधि की संगणना करने में अपील की प्रतिलिपि प्राप्त करने के लिए अपेक्षित जो समय है उसको अपवर्जित कर दिया जाएगा, जबकि यहाँ पर दिया है कि अपवर्जित नहीं किया जाएगा, इसलिए ये सी वाला विकल्प गलत है। नेक्स्ट है सुमेलित करने के लिए भाड़े का निक्षेप। अब यह अध्याय से संबंधित है, किस अध्याय के अंतर्गत कौन कौन सी बातें हैं। तो भाड़े का निक्षेप, इसके बारे में प्रावधान अध्याय चार के अंतर्गत दिया गया है, यह सुमेलित है। अब अध्याय चार के अंतर्गत कौन कौन सी धाराएं आती हैं आप उसको भी देख लीजिए। धारा चौबीस से लेकर के धारा सत्ताईस तक जो है अध्याय चार के अंतर्गत आता है। इसमें भाड़े से भाड़े के निक्षेप के बारे में प्रावधान है और भाड़े के बारे में उपबंध अध्याय दो के अंतर्गत, अध्याय दो जो है धारा दो से लेकर के धारा ग्यारह तक में विस्तृत है। इसके बाद आता है अध्याय तीन, भाड़ा नियंत्रक प्राधिकारी की नियुक्ति, शक्ति, कृत्य और अपील। तो इसके संदर्भ में जो प्रावधान है अध्याय पाँच के अंतर्गत दिया गया है और इसका विस्तार जो है यह धारा अट्ठाईस से लेकर के धारा छत्तीस तक में है। इसके बाद देखेंगे अभिदारियों की बेदखली का नियंत्रण, इसके बारे में प्रावधान अध्याय तीन के अंतर्गत दिया गया है और यह अध्याय का जो विस्तार है धारा ग्यारह ए से लेकर के धारा तेईस तक में है। नेक्स्ट है आदेशों में संशोधन निम्नलिखित में से किस आधार पर किया जा सकेगा। तो आदेश में संशोधन अगर किया जाना है तो यह कैसे किया जाएगा, तो इसके संदर्भ में हम प्रावधान देखेंगे। तो यह प्रावधान दिया गया है धारा तैंतीस के अंतर्गत, आदेशों में संशोधन। तो यहाँ पर यह बताया गया है कि अगर कोई गलती है जो कि लेखन संबंधी है, गणना संबंधी है, आकस्मिक है, लोप के कारण उद्भूत होने वाली गलतियां हैं, तो यहाँ पर इन सभी गलतियों में संशोधन किया जा सकता है धारा तैंतीस के तहत। नेक्स्ट है भाड़ा नियंत्रक प्राधिकारी के द्वारा किया गया आदेश अपील में के विनिश्चय के अधीन रहते हुए अंतिम होगा। यह किस धारा के अंतर्गत बताया गया है? तो यह जो है धारा छत्तीस के अंतर्गत बताया गया है। इसमें यह बताया गया कि इस अधिनियम में अभिव्यक्त रूप से अन्यथा उपबंधित के सिवाय भाड़ा नियंत्रक प्राधिकारी के द्वारा जब कोई आदेश अपील में के विनिश्चय के अध्यधीन होते हुए रहेगा, अर्थात उसकी केवल अपील हो सकती है, अगर अपील नहीं होती है तो जो नियंत्रक अधिकारी के द्वारा आदेश दिया गया है वह आदेश अंतिम होगा।
नेक्स्ट है, प्रत्येक भूस्वामी स्थान को अच्छी तथा अभिधारी वास्य अवस्था में रखने के लिए बाध्य होगा। इसका अर्थ यह है कि प्रत्येक भूस्वामी जो है, जो कि भूमि को अपने भवन को किराए पर देता है, तो वह उस भवन को अच्छी कंडीशन में रखेगा और अभिधारी वास्य अवस्था अर्थात जो अभिधारी है उसके वास करने योग्य की अवस्था में होना चाहिए। यह किस धारा के अंतर्गत बताया गया है? तो यह जो प्रावधान है यह बताया गया है धारा सैंतीस के अंतर्गत। सैंतीस जो है किसमें आता है? तो अध्याय अगर पूछा जाए तो अध्याय छह के अंतर्गत आता है। अध्याय छह में भूस्वामियों की विशेष बाध्यताओं तथा सस्ती अर्थात दंड के बारे में उपबंध दिया गया है। नेक्स्ट है, अभिधारी द्वारा मरम्मत कराए गए व्ययों की वसूली के लिए उसके द्वारा काटी गई रकम उस वर्ष के देय भाड़े के कितने से अधिक नहीं होगी। तो धारा सैंतीस का जो दूसरा खंड देखेंगे इसमें यह स्पष्ट है कि अगर अभिधारी अपने भवन में कोई मरम्मत कराता है तो ऐसी स्थिति में वह चाहे अभिधारी खुद मरम्मत करा रहा है, भूस्वामी का जो भवन है किराएदार उसमें रह रहा है और ऐसा किराएदार अर्थात अभिधारी जो उसको उपभोग कर रहा है और उस घर के अंतर्गत वह खुद मरम्मत करा रहा है, तो ऐसी स्थिति में जब वह मरम्मत कराता है तो किराए की जो रकम है उसमें से अपनी जो मरम्मत पर जो खर्च हुआ है उसको काट लेगा। तो यहाँ पर यह पूछा गया है कि मरम्मत पर कराए गए व्यय की वसूली के लिए उसके द्वारा काटी गई रकम उस वर्ष के देय भाड़े से कितने से अधिक नहीं होगी। तो यहाँ पर एक बारहवांश अर्थात एक बटे बारह से ज़्यादा नहीं होगी जो कि एक वर्ष में वह वसूलेगा। नेक्स्ट है, यदि एक भूस्वामी मध्य प्रदेश स्थान नियंत्रण अधिनियम की धारा अड़तीस खंड एक के उपबंधों का उल्लंघन करता है तो वह किस अवधि के कारावास से दंडित किया जाएगा? तो अड़तीस के खंड एक के अंतर्गत प्रावधान क्या दिया गया है? तो इसमें है कि आवश्यक प्रदाय या सेवा का बंद किया जाना या रोका जाना। आवश्यक प्रदाय से तात्पर्य जैसे बिजली है, पानी है और इस तरह की अगर गैस की सप्लाई आई है पाइप से उसको बंद कर देना, ये सब आवश्यक सेवाएं हैं। अगर कोई भवन स्वामी है उसको बंद कर देता है तो ऐसी स्थिति में उसको सजा दिया जाएगा। और सजा किस धारा के अंतर्गत है? तो ऐसी सजा के बारे में जो प्रावधान है वह धारा तिरालीस के अंतर्गत है। और तिरालीस में यह बताया गया है कि ऐसे व्यक्ति को एक हजार रुपये तक का जुर्माना या तीन महीने तक का कारावास, इस प्रकार के दंड से उसको दंडित किया जाएगा। और यह जो है आ, किस खंड में है? तो धारा तिरालीस चूंकि दंड से संबंधित है तो तिरालीस का जो पांचवा खंड है इसी पांचवें खंड के अंतर्गत यह बताया गया है कि धारा अड़तीस के उपखंड एक के अधीन जो कोई उल्लंघन करेगा वहां पर तीन महीने तक का कारावास या एक हजार रुपये तक का जुर्माना या दोनों से उसको दंडित किया जाएगा।
नेक्स्ट प्रश्न है, किसी भी वर्ष में मरम्मत के लिए अभिधारी के द्वारा काटी गई रकम उस वर्ष के देय भाड़े के कितने से अधिक नहीं होगी। तो यह जो है, इसके पहले आपने देखा कि एक इसी प्रकार का और प्रश्न पूछा गया है। यह प्रश्न धारा सैंतीस से संबंधित है। अब धारा सैंतीस के जो दूसरा खंड है उसके परंतु को इसके पहले हमने देखा था, उसमें यह बताया गया था कि अभिधारी के द्वारा मरम्मत कराए गए व्ययों की वसूली के लिए अगर कोई अभिधारी है अर्थात किराएदार है और वह किसी भवन में रह रहा है, उसका मरम्मत कराता है, तो ऐसी स्थिति में जो उसकी मरम्मत की जो व्यय हुआ है, खर्च हुआ है, उसकी वसूली के लिए वह क्या करेगा, उस किराए में से कटौती कर देगा। तो ऐसी कटौती कितनी होगी, एक बटे बारह होगी। अर्थात एक साल में अगर मान लीजिए वह दस हजार रुपये जो, जो किराया है वह अदा करता है, तो वह साल भर में बारह सौ रुपये वहां पर कटौती कर लेगा हर साल। लेकिन यहाँ पर जो प्रश्न यह है एक सौ आठवां, यह थोड़ा सा अलग है। यह पूछ रहा है किसी भी वर्ष में मरम्मत के लिए अभिधारी के द्वारा काटी गई रकम उस वर्ष के देय भाड़े के कितने से अधिक नहीं होगी। तो यह जो है, जो काटी गई अधिकतम रकम है वो कितनी हो सकती है, तो इसको जब देखेंगे तो यहाँ पर धारा ये सैंतीस का तीसरा खंड यहाँ पर लागू होगा। तीसरे खंड का परंतु क्या कहता है कि किसी भी वर्ष में इस प्रकार काटी गई या वसूली योग्य रकम अभिधारी के द्वारा उस वर्ष के लिए देय भाड़े के एक अर्धांश से अधिक नहीं होगी। तो एक अर्धांश से तत्पर वन हाफ है, तो पहला विकल्प इसका सही होगा। ये दोनों प्रश्न एक ही तरह हैं, लेकिन थोड़ा सा इसमें अंतर है, तो आपको इसे विशेष रूप से ध्यान रखना होगा। नेक्स्ट है, आवश्यक प्रदाय या सेवा बंद किया जाने का आवेदन अभिधारी द्वारा भाड़ा नियंत्रक प्राधिकारी से भूस्वामी को तंग करने के लिए या पर्याप्त हेतु के बिना किया जाता है। वहां समाधान हो जाने पर भाड़ा नियंत्रक प्राधिकारी अभिधारी को कितने रुपए से अनधिक प्रतिकर के रूप में भूस्वामी को देने का आदेश दे सकता है। इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ यह है कि एक अभिधारी है अर्थात किराएदार है, वह झूठी सूचना देता है भूस्वामी को परेशान करने के लिए, तंग करने के लिए भाड़ा नियंत्रक प्राधिकारी के पास शिकायत करता है कि भूस्वामी ने हमको आवश्यक जो सेवाएं हैं, आवश्यक जैसे गैस है, बिजली है, पानी है, वह आवश्यक सेवाएं हमको नहीं दे रहा है, वह बंद कर दिया है। तो ऐसी स्थिति में, और ऐसी अगर सूचना क्या है, झूठी है, तो ऐसी स्थिति में भाड़ा नियंत्रक प्राधिकारी जो है ऐसे किराएदार के ऊपर यह आदेश देगा कि तुम भूस्वामी को जो है प्रतिकर दो, क्योंकि तुमने इस प्रकार की झूठी सूचना दी है जो कि तुच्छ है, तंग करने वाला है। तो वहां पर प्रतिकर कितना होगा? तो प्रतिकर जो है पचास रुपए मात्र होगा। और यह प्रावधान कहाँ दिया गया है? तो धारा अड़तीस को देखेंगे खंड चार के अंतर्गत मात्र पचास रुपए का प्रावधान किया गया है कि उसको उतने का प्रतिकर देने का आदेश दिया जाएगा।
नेक्स्ट है, आवश्यक प्रदाय सेवा के अंतर्गत कौन सी सेवाएं आती हैं। अब देखिए, चूंकि धारा 38 के अंतर्गत आवश्यक प्रदाय सेवा का बंद किया जाना या रोका जाना इसके संदर्भ में है, तो आवश्यक प्रदाय सेवा को हम किसको कहेंगे? तो इसके अंतर्गत आप देखेंगे तो इसमें जो है जल आता है, विद्युत आता है, मार्ग में तथा जीने के प्रकाश, जीने पर प्रकार की व्यवस्था है, सफाई, स्वच्छता, ये सभी जो कार्य हैं वह आवश्यक सेवा के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट है, भाड़े पर दिए जाने के नियंत्रण संबंधी प्रावधान यह किस धारा के अंतर्गत दिए गए हैं? तो भाड़े पर अगर कोई भवन या स्थान दिया जाता है तो उस पर नियंत्रण किस प्रकार से होगा, इसके संदर्भ में प्रावधान धारा उनतालीस के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट है, कलेक्टर या डिप्टी कलेक्टर से निम्न पद श्रेणी का पदाधिकारी भूस्वामी से खाली स्थान की लिखित जानकारी प्राप्त करने के पश्चात की तारीख से कितने दिन के भीतर उस स्थान को आवंटित कर सकेगा? तो इसके संदर्भ में हम प्रावधान जो है धारा उनतालीस देखेंगे, उनतालीस का दूसरा खंड, और इसके अंतर्गत यह बताया गया है कि वह जो है इस प्रकार के जो मकान है या स्थान है वह खाली होने की लिखित सूचना प्राप्त होने के बाद उसको पंद्रह दिन के भीतर उसको आवंटित कर सकेगा। नेक्स्ट है, कलेक्टर या प्राधिकृत अधिकारी किस धारा के अनुसार स्थान का आवंटन कर सकेगा? तो आपने अभी देखा धारा उनतालीस का जो दूसरा खंड है इसी के अनुसार जो है आवंटन किया जाता है। कब? जबकि उसको आवेदन प्राप्त होता है, कोई जो भवन है वह खाली हो गया है, उस खाली होने की तारीख से पंद्रह दिन के भीतर उसको वह आवंटित कर सकेगा। नेक्स्ट है, आपात के दौरान स्थान के लिए विशेष उपबंध किस धारा के अंतर्गत है? तो आपात स्थिति के दौरान या आपातकाल के दौरान जो भवन है उसका आवंटन कैसे किया जाएगा, तो इसके संदर्भ में जो विशेष उपबंध हैं वह दिया गया है धारा चालीस ए के अंतर्गत या चालीस क के अंतर्गत, और इसको जो है उन्नीस सौ पैंसठ में इसको जोड़ा गया था। क्योंकि अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ का है तो उसके बाद जो है जो भी तुरंत संशोधन हुआ था उसी के तहत इसको जोड़ा गया था। नेक्स्ट है, आपात की घोषणा से क्या तात्पर्य है? तो आपात की घोषणा से तात्पर्य है भारत के संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत जो उद्घोषणा की जाती है वही उद्घोषणा यहाँ पर उसका अर्थ है। और ऐसी उद्घोषणा जो कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन खंड एक के तहत जारी की जाती है और उस घोषणा के दौरान किसी स्थान का आर, जो आवंटन होगा वह कैसे किया जाएगा उसके बारे में विशेष उपबंध यहाँ पर किया गया है। और चालीस ए के अंतर्गत धारा चालीस ए इसी के अंतर्गत जो तीसरा खंड है उसमें यह बताया गया है कि ऐसे व्यक्ति की अभिधृति जिसे इस धारा के अधीन स्थान दिया गया हो, आपात की उद्घोषणा समाप्त होने की तारीख से एक साल के भीतर उसको वहां पर बेदखल कर दिया जाएगा।
नेक्स्ट है, किसी ऐसे व्यक्ति को जिसे धारा 40 क के अधीन या 40 ए के अधीन स्थान का आवंटन किया गया है, अर्थात आपात स्थिति के दौरान उसको स्थान का आवंटन किया गया है, आपात की उद्घोषणा के प्रवृत्त रह, न रहने की तारीख से कितनी कालावधि के पश्चात अभिधृति अर्थात कब्जा, अभिधृति से तात्पर्य कब्जा उसका समाप्त हो जाएगा। तो आपने देखा एक साल के भीतर उसको समाप्त हो जाएगा। प्रावधान कहाँ दिया गया है? चालीस ए का तीसरा खंड। नेक्स्ट है, अभिधृति का पर्यवसान यह किस धारा में दिया गया है? तो अभिधृति का पर्यवसान या कब्जे का पर्यवसान, इसके संदर्भ में जो प्रावधान है वह दिया गया है धारा बयालीस के अंतर्गत। अब धारा बयालीस के अंतर्गत जो है प्रावधान क्या है कि किसी भी ऐसे व्यक्ति की जिसे कोई स्थान उसके पद के आधार पर आवंटित किया गया है, अर्थात वह किसी पद पर है इसलिए उसको स्थान वह मिला है। जैसे कोई मजिस्ट्रेट बनकर कहीं कहीं जाता है तो जब जिस जिले में वह जाता है वहां पर उसको सरकारी आवास मिलता है, या कोई अन्य व्यक्ति है किसी पद पर होने के कारण वह उस स्थान को धारण करता है, तो जिस दिन यह इस पद पर नहीं रहता है तो ऐसी स्थिति में सात दिन के भीतर वहां पर उसको खाली करेगा, चाहे उसका ट्रांसफर हो गया हो चाहे वह रिटायर हो गया हो। तो ट्रांसफर या रिटायर होने की तारीख से सात दिन के भीतर वह उस स्थान को खाली कर सकता है। लेकिन यहीं पर एक परंतुक दिया गया है और उस परंतुक के अंतर्गत बताया गया है कि अगर कोई युक्तियुक्त कारण है तो कलेक्टर या कोई प्राधिकृत अधिकारी वहां पर उसकी जो समय है उसकी वृद्धि कर सकेगा और उसको अधिकतम चार माह, माह तक का जो है समय दे सकता है। नेक्स्ट है, किसी ऐसे व्यक्ति को जिसे कि कोई स्थान उसके पद के आधार पर आवंटित किया गया है, अभिधृत के पर्यवसान के कितने दिन के भीतर उसको खाली कर देगा? तो सात दिन के भीतर उसको खाली करेगा। नेक्स्ट है, पद के आधार पर स्थान आवंटन की अभिधृति की समयावधि को कलेक्टर या प्राधिकृत अधिकारी लेखबद्ध कारणों से कितने मास की समयावधि से अनधिक वृद्धि कर सकेगा? तो सामान्य तो आपने देखा कि अगर उसका ट्रांसफर होता है या रिटायर होता है तो उसके तारीख से सात दिन के भीतर उसको खाली करेगा। लेकिन उसी के अंतर्गत धारा बयालीस का जो परंतुक है उसी के अंतर्गत आप देखेंगे यह बताया गया है कि अगर कलेक्टर या प्राधिकृत अधिकारी चाहे तो युक्तियुक्त कारणों से उसको चार महीने का और समय दे सकता है। नेक्स्ट है, सस्ती या दंड का प्रावधान, पेनाल्टीज का प्रावधान किस धारा के अंतर्गत है? तो धारा तिरालीस के अंतर्गत इसका प्रावधान किया गया है। तो धारा तिरालीस जो है यह महत्वपूर्ण है और यहाँ पर आप देखेंगे कि जहां जहां भी मैंडेटरी प्रावधान है और अगर उसका उल्लंघन किया जाता है तो उन सभी का जो दंड है वह धारा तिरालीस के अंतर्गत ही आता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि कोई व्यक्ति मानक भाड़ा से अधिक भाड़ा प्राप्त करता है तो भाड़ा नियंत्रक प्राधिकारी कितने मास तक के सादा कारावास और जुर्माने से उसको दंडित कर सकेगा? अब देखें इसके बारे में जो प्रावधान है वह धारा तिरालीस के दूसरे खंड के अंतर्गत दिया गया है। तो धारा तिरालीस का जो दूसरा खंड देखेंगे उसमें यह बताया गया है कि जब कोई व्यक्ति धारा छह की उपधारा दो या उपधारा तीन के उपबंधों का उल्लंघन करता है तो वहां पर उसको छह महीने तक का कारावास या पांच हजार रुपए तक का जुर्माना या दोनों से उसको दंडित किया जा सकेगा। अब जब धारा छह को आप देखेंगे तो धारा छह का दूसरा और तीसरा खंड क्या कहता है, तो इसमें जो है मानक भाड़ा के बारे में प्रावधान किया गया है कि मानक भाड़े का न तो कोई दावा किया जाएगा और न ही उसको प्राप्त किया जाएगा। अगर कोई व्यक्ति इस प्रकार से दावा करता है या कोई प्रीमियम या पगड़ी प्राप्त करता है तो वहां पर उसको जो दंड है वह भी धारा तिरालीस खंड दो के तहत दिया जाएगा। और आगे यह बताया गया है कि अगर कोई व्यक्ति ये जो है एक महीने से अधिक का अग्रिम जो भाड़ा है उसको प्राप्त कर लेता है भाड़ा नियंत्रण प्राधिकारी की अनुमति के बिना, तो वहां पर भी उसके ऊपर जो कार्यवाही है यह धारा तिरालीस खंड दो के तहत की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि कोई अभिधारी या कब्जेदार धारा बारह एक ख के उपबंधों के उल्लंघन में किसी संपूर्ण स्थान को या उसके किसी भाग को उपभाड़े पर देगा या समनुदेशित करेगा तो वह कितने जुर्माने की धनराशि उसको दंडित किया जाएगा? तो इसके संदर्भ में जो प्रावधान है वह धारा तिरालीस के तीसरे खंड के अंतर्गत दिया गया है। तो धारा तिरालीस का तीसरा खंड यह कहता है कि धारा बारह उपधारा एक और खंड ख, तो इसी के तहत क्या होता है कि अगर कोई कब्जेदार है या किराएदार है, वह क्या करता है कि अब तो वह तो खुद किराए पर रह रहा है, लेकिन वही किराए का जो कमरा है उसको किसी तीसरे व्यक्ति को उपभाड़े पर दे देता है, तो उसको जो है यहाँ पर धारा तिरालीस खंड तीन के तहत उसको कितनी सजा दी जाएगी, तो एक हजार रुपए तक का जुर्माने की उसको सजा दी जा सकती है। नेक्स्ट है, यदि कोई भूस्वामी धारा सत्रह एक या दो के उल्लंघन में किसी संपूर्ण स्थान को या उसके किसी भाग को पुनः भाड़े पर देगा या अंतरित करेगा तो वह किस दंड से दंडित किया जाएगा? तो इसके संदर्भ में जो प्रावधान है वह दिया गया है धारा तिरालीस खंड तीन ए के अंतर्गत, और इसके तहत उसको सजा कितनी दी जाएगी, तो तीन महीने तक का कारावास या एक हजार रुपए तक का जुर्माना या दोनों उसको दिया जाएगा। अब जो है धारा सत्रह का यहाँ पर उल्लंघन किया जा रहा है, तो सत्रह के अंतर्गत प्रावधान क्या है हम इसको भी देखेंगे। तो सत्रह में जो है अधिभोग तथा पुनः प्रवेश के लिए कब्जे की पुनः प्राप्ति के संदर्भ में प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट है, यदि कोई भूस्वामी धारा तेईस छह खंड तीन या चार इसके तहत क्या करता है, वह?
इनके तहत जो उपबंध हैं उनके उल्लंघन में संपूर्ण स्थान या उसके किसी भाग को पुनः भाड़े पर देगा या अंतरित करेगा तो वह किस दंड से दंडित किया जाएगा? तो धारा तेईस ज को देखेंगे, इसमें जो है अधिभोग तथा पुनः प्रवेश के कब्जे के लिए प्राप्ति के बारे में प्रावधान किया गया है और इसका अगर उल्लंघन किया जाता है उसके बारे में जो सजा है वह धारा तिरालीस खंड चार के तहत दी जाती है और इसके तहत जो है वहां पर तीन महीने तक का कारावास या एक हजार रुपये तक का जुर्माना या दोनों की जो सजा है वह दी जा सकती है। नेक्स्ट है, अपराधों के संज्ञान का प्रावधान किस धारा के अंतर्गत है, अर्थात किस धारा के तहत अपराध का संज्ञान लिया जाता है? तो अपराध का संज्ञान जो है लिया जाता है धारा चौवालीस के तहत। धारा चौवालीस के तहत जो संज्ञान है वह कौन लेगा? तो प्रथम वर्ग मजिस्ट्रेट जो है वो लेगा, उससे नीचे का कोई जो मजिस्ट्रेट है वह अपराध का संज्ञान नहीं लेगा। और संज्ञान तब तक नहीं लिया जाएगा जब तक कि उस अपराध के संदर्भ में परिवाद न किया गया हो, और परिवाद जो है उस तारीख से जिसको कि वह अपराध किया गया है तीन महीने के भीतर किया जाना चाहिए। तो इसके बारे में कई बातें हैं, इसको एक साथ देख लीजिए। तो संज्ञान कौन लेगा? तो फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट लेगा, पहली बात। दूसरी बात यह है कि अपराध की तारीख से तीन माह के भीतर परिवाद किया जाना चाहिए, तभी उसका संज्ञान लिया जाएगा। नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश स्थान नियंत्रण अधिनियम के अधीन दंडनीय अपराध का विचारण किस न्यायालय द्वारा किया जाएगा? तो अभी आपने देखा धारा चौवालीस को कि प्रथम वर्ग मजिस्ट्रेट के न्यायालय के द्वारा। नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश स्थान नियंत्रण अधिनियम के अधीन किसी दंडनीय अपराध का संज्ञान अपराध की तारीख से कितने दिन के भीतर परिवाद न किए जाने पर जो है न्यायालय अपराध का संज्ञान नहीं लेगा। तो आपने देखा अभी धारा चौवालीस को, तो इसके अंतर्गत क्या देखे कि जो संज्ञान है वह तब तक नहीं लिया जाएगा जब तक कि अपराध किए जाने की तीन महीने के भीतर उसका जो है परिवाद न किया जाए। नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश स्थान नियंत्रण अधिनियम के अधीन प्रथम वर्ग मजिस्ट्रेट किसी सिद्ध दोष ठहराए गए व्यक्ति को कितने रुपए से अधिक धनराशि का दंडादेश पारित करना विधिपूर्ण होगा, अर्थात वह कितने रुपए तक के जो जुर्माना है वह लगा सकता है। तो यह जो है अधिकतम जो जुर्माना है वह दो हजार रुपये तक का लगा सकता है। तो पहला विकल्प इसका सही होगा। इसके बारे में जो प्रावधान है वह जो है कहाँ दिया गया है, तो धारा चौवालीस का जो तीसरा खंड देखेंगे इसी के अंतर्गत लास्ट में यह दिया गया है कि इस अधिनियम के अधीन दंडनीय किसी अपराध का सिद्ध दोष अगर ठहराया गया है तो वहां पर दो हजार रुपये से अधिक के जुर्माने का दंडादेश पारित नहीं किया जाएगा।
नेक्स्ट है, उल्लंघन का दुष्प्रेरण उल्लंघन के तौर पर दंडनीय होगा। अर्थात अगर किसी अप प्रावधान का उल्लंघन का दुष्प्रेरण किया जा रहा है तो यह माना जाएगा कि जिस व्यक्ति ने दुष्प्रेरण किया है उसने स्वयं उस अपराध का, उस प्रावधान का उल्लंघन किया है। यह प्रावधान जो है धारा छियालीस के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट है, कलेक्टर, भाड़ा नियंत्रण प्राधिकारी या कलेक्टर के द्वारा प्राधिकृत अधिकारी भारतीय दंड संहिता के किस धारा के अधीन लोक सेवक समझा जाएगा? तो यहाँ पर जो कलेक्टर है या भाड़ा नियंत्रक प्राधिकारी है या कलेक्टर के द्वारा नियुक्त कोई अन्य प्राधिकारी है, उसके द्वारा प्राधिकृत कोई अन्य अधिकारी है, तो उसको आईपीसी के धारा इक्कीस के तहत इसको जो है लोक सेवक समझा जाएगा। यह जो प्रावधान है वह दिया गया है धारा अड़तालीस के अंतर्गत और लोक सेवक की परिभाषा जो है आईपीसी की धारा इक्कीस के अंतर्गत दी गई है और उसमें बताया गया कौन से व्यक्ति लोक सेवक समझे जाएंगे। तो धारा अड़तालीस जो है यह मध्य प्रदेश स्थान नियंत्रण अधिनियम की है और इसी के अंतर्गत यह बताया गया है कि जो कलेक्टर है, भाड़ा नियंत्रक प्राधिकारी है या कलेक्टर के द्वारा प्राधिकृत कोई अन्य अधिकारी है, ये सभी क्या समझे जाएंगे? लोक सेवक समझे जाएंगे। और लोक सेवक के बारे में प्रावधान कहाँ बताया गया है? तो आईपीसी की धारा इक्कीस के अंतर्गत। नेक्स्ट है, सद्भाव पूर्वक की गई कार्यवाही से संरक्षण का प्रावधान जो है कहाँ दिया गया है? तो यह प्रावधान जो है धारा उनचास के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट है, इस अधिनियम के प्रयोजनों के लिए राज्य सरकार की नियम बनाने की शक्ति यह कहाँ बताई गई है? धारा पचास के अंतर्गत। और यह भी पूछा जा सकता है कि नियम बनाने की शक्ति किसको, किसे प्राप्त है? तो वह है राज्य सरकार के पास। इसके बाद जो है इसके अंतर्गत एक धारा और है, धारा इक्यावन, जिसमें निरसन और व्यावृत्तियों के संदर्भ में प्रावधान किया गया है और यह जो है इस अधिनियम की अंतिम धारा है।